दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से रिलेटेड एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकलकर आ गई है ऐसे किसानों के लिए जिन्होंने अभी तक जो है pm kisan samman nidhi yojana में अपना registration नहीं किया है, या आपने जो है registration तो किया है लेकिन आपको जो है किसी कारण से pm kisan samman nidhi yojana का बेनिफिट नहीं मिल पा रहा है, तो उन सभी किसान भाइयों के लिए pm kisan samman nidhi yojana की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। pm kisan samman nidhi yojana के एक बार फिर से जो है ऑनलाइन फॉर्म भराना गवर्नमेंट की तरफ से जो है सुचारू रूप से स्टार्ट कर दिए गए हैं। अभी तक दोस्तों अगर आप यहां पर जो है फॉर्म को फिलअप करते थे तो आपका जो फॉर्म है कंप्लीट प्रोसेस में नहीं होता था, मतलब आपका जो फॉर्म है सबमिट नहीं होता था। लेकिन अब अगर आप यहां पर जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत अपना आवेदन करना चाहते हैं, अगर आप जो है pm kisan samman nidhi yojana का हर साल जो है छह हजार रुपए का बेनिफिट दो दो हजार रुपए के तीन इंस्टॉलमेंट में डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में लेना चाहते हैं, तो आप सभी किसान भाइयों के पास में सुनहरा मौका है। अगर आपके नाम पर जो है किसी भी तरह की जमीन है तो आप जो है pm kisan samman nidhi yojana में अपना ऑनलाइन घर बैठे registration कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो पूरा प्रोसेस क्या है आज के इस वीडियो में मैं आपको जो है step by step completely process बताने वाला हूं। तो वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को लाइक अभी से कर लीजिए और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलता रहता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है अपने मोबाइल के या लैपटॉप के किसी भी एक ब्राउजर में pm kisan samman nidhi yojana की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेना है, pmkisan.gov.in। इस वाली वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों जैसे ही आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाते हैं तो अभी आपको जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस पेज देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर जो है pm kisan samman nidhi yojana के अभी जो है नए फॉर्म भराना गवर्नमेंट की तरफ से स्टार्ट कर दिए गए हैं। मतलब जो भी किसान यहाँ पर छूट चुके हैं, जिनका अभी तक registration नहीं हुआ है या जिनका registration किसी भी कारण से पेंडिंग है, तो उन सभी के लिए गवर्नमेंट की तरफ से एक मुहिम को चलाया गया है, जिसके माध्यम से यहां पर जितने भी सारे पुराने फॉर्म हैं जो कि छूट चुके हैं, जिनको बेनिफिट नहीं मिल रहा है, जिनने कि अपना registration करके रखा है, वो सारे के सारे लोग जो है यहाँ पर अपना अपडेट कर सकते हैं। जिन लोगों ने registration नहीं किया वो registration कर सकते हैं। registration करने के लिए दोस्तों आपको जो है यहाँ पर तीन स्टेप्स को फॉलो करना होगा। तो तीनों स्टेप आपको जो है स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉलो करना है, कैसे आपको registration की तीनों स्टेप करना है, कंप्लीटली प्रोसेस मैं आपको जो है लाइव यहां पर दिखाने वाला हूं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहां पर न्यू फार्मर registration का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, आपको जस्ट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहां पर क्लिक कर देते हैं तो यहां पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर कि आपको न्यू फार्मर registration का फॉर्म आ जाता है, जिसमें आपसे सबसे पहले पूछा जाएगा कि आप जो है ग्रामीण क्षेत्र के किसान हैं कि आप जो है शहरी क्षेत्र के किसान हैं। तो आप जो है अपने अकॉर्डिंग यहां पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहां पर आपको अपना आधार नंबर प्रोवाइड करना है। यहां पर आपको जो है कोई भी एक मोबाइल नंबर प्रोवाइड कर देना है। वैसे यहां पर बोला गया है कि आपको जो है आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ही प्रोवाइड करना है, लेकिन अगर आपका जो है आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर कई बार क्या होता है कि एक से दो आधार में जो है रजिस्टर्ड होता है, तो उस कंडीशन में आप जो है यहाँ पर अपना दूसरा मोबाइल नंबर भी इंटर कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना स्टेट सिलेक्शन कर लेना है, जिस किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल कर देना है एंड गेट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पर जो भी आप मोबाइल नंबर प्रोवाइड करेंगे, उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा चार अंक का pm kisan की तरफ से। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है और इस वाले कैप्चा को आपको यहाँ पर फिल कर देना है एंड सबमिट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अभी यहाँ पर आपका जो भी आधार कार्ड के साथ में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, उस पर भी एक ओटीपी भेजा जाएगा। वो वाला ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है सिक्स डिजिट का। और यहाँ पर आपको जो कैप्चा दिखाई दे रहा है, आपको इस वाले कैप्चा को यहाँ से हटाकर नया वाला जो कैप्चा आपको शो किया जा रहा है, इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल कर देना है एंड यहाँ पर वेरीफाई आधार ओटीपी इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो अभी आपके सामने यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पर कि जो किसान है उसकी कुछ डिटेल यहाँ पर आधार केवाईसी का अकॉर्डिंग ले ली गई है। अब आपका यहाँ पर जो स्टेट आपने स्टार्टिंग में सेलेक्ट किया था सेलेक्टेड रहेगा। डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। सब डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, जो भी आपका तहसील है, सब डिस्ट्रिक्ट है। विलेज या गाँव का नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, जहाँ पर कि आप निवास करते हैं। उसके बाद यहाँ पर फार्मर का नाम जो है आधार कार्ड के अकॉर्डिंग ले लिया गया है, जेंडर भी ले लिया गया है। कैटेगरी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, आपका कौन सा कैटेगरी है, एसटी है, एससी है, ओबीसी है, जनरल है, ठीक है ना। तो अगर आप जनरल या ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो आप जो है जनरल अदर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। फार्मर टाइप में यहाँ पर आपको सिलेक्शन का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें कि आपके पास में एक हेक्टेयर जमीन है, दो हेक्टेयर जमीन है, मतलब दो हेक्टेयर बोले तो पांच एकड़ से ज्यादा जमीन है, तो आप जो है अदर वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक या दो हेक्टेयर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपका सेलेक्ट आईडी टाइप में आधार कार्ड सेलेक्टेड रहेगा। आइडेंटिटी प्रूफ में भी आपका आधार कार्ड यहाँ पर रहेगा। आधार नंबर आपको यहाँ पर जो है शो नहीं किया जाता है। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर है, आपको बताया जाएगा जिसके साथ में आपने लॉगिन किया है। और यहाँ पर आपका जो एड्रेस है वो आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग बता दिया जाएगा। पिता का नाम आपको यहाँ पर शो किया जाएगा। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है लैंड registration आईडी का। तो दोस्तों यहाँ पर जो लैंड registration आईडी होता है, जो भी आपका डिजिटल खसरा होता है, ये आपको पावती पे देखने के लिए नहीं मिलेगा, ठीक है ना। आपको जो है इसके लिए अपना जो भी स्टेट का डिजिटल खसरा है उसको डाउनलोड कर लेना है। डिजिटल खसरे पर जो है पहले कॉलम पे ही आपको जो है लैंड registration आईडी देखने के लिए मिल जाता है, उसी नंबर को आपको यहाँ पर इंटर करना है। अब दोस्तों वैसे तो ये वाली जो फील्ड है मैंडेटरी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको स्टार का मार्क देखने के लिए नहीं मिल रहा है, तो काफी सारे लोग जो है इसके बिना ही अपने फॉर्म को फिलअप कर देते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप जो है इसको फिल करे बगैर अपने फॉर्म को सबमिट कर दोगे तो आपको जो है pm kisan samman nidhi yojana का बेनिफिट नहीं मिलेगा। आपका जब फॉर्म अप्रूवल हो जाएगा तो वहां पर फिर आपको जो है लैंड सीडिंग का इशू देखने के लिए मिलेगा, जिसकी वजह से pm kisan samman nidhi yojana का पैसा आपके खाते में नहीं आएगा। तो इसलिए यहाँ पर आपको लैंड registration आईडी जरूर से डाल देना है। ये आपको कोई भी नहीं बताएगा, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको बाद में कोई तकलीफ ना हो। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आ जाना है। जैसे आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको राशन कार्ड का भी एक ऑप्शन मिलेगा। राशन कार्ड अगर आप डालना चाहे तो डालिए, अगर आपके पास है तो एपीएल बीपीएल जो भी है, नहीं है तो आप इसको छोड़ सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ आपको शो किया जाएगा। आपने अगर जो है pm kisan मानधन योजना के अंतर्गत अपना registration किया था तो आप इसको यस करेंगे, अदरवाइज आप नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी जमीन की डिटेल को प्रोवाइड करने का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें कि आपसे बोला जा रहा है कि आपका जो ओनरशिप है सिंगल ओनरशिप है या ज्वाइंट ओनरशिप है।
मतलब अगर आपका जो खसरा है उस पर एक से ज्यादा व्यक्तियों के नाम है तो आप ज्वाइंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपके खसरे पर एक ही व्यक्ति का नाम है तो आप जो है सिंगल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको सिंपली एड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है जो भी आपकी जमीन है उसकी डिटेल को एड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आप जो है अपना खसरा नंबर या जो भी खाता नंबर होता है उसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको जो एक बार फिर से अपना खसरा नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है एरिया इन हेक्टेयर में आपकी कितनी जमीन है आपको यहाँ पर बता देना है। आपके नाम पर जो है जमीन कब आई थी वो आपको यहाँ पर बता देना है, ठीक है ना। जैसे कि लैंड ट्रांसफर स्टेटस आपके नाम पर कब हुआ था, तो यहाँ पर अगर 2019 से पहले हुआ था तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे, 2019 के बाद हुआ था तो आप जो है इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको लैंड ट्रांसफर डिटेल, तो यहाँ पर जो है जमीन आपके नाम पर क्यों आई थी, आपके पिता की मृत्यु होने के कारण आपके नाम पर आई थी, आपके पति की मृत्यु होने के कारण आपके नाम पर आई थी, आपको जो है जमीन किसी ने विरासत में दी है या आपने परचेस की है, आपको किसी ने गिफ्ट की है या गवर्नमेंट की तरफ से आपको अलॉट की गई है, जो भी आपका कारण रहा है आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है अगर मान लीजिए पिता या पति की मृत्यु के बाद यहाँ पर जमीन आपके नाम पर आई है और उस केस में आप एप्लीकेशन कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको जो है उस कंडीशन में प्रीवियस ओनर का, जैसे कि हस्बैंड की मृत्यु के बाद जमीन पत्नी के नाम पर आ जाती है, तो यहाँ पर आपको जो है हस्बैंड का आधार नंबर एंटर करना होगा। और पिता की मृत्यु के कारण अगर जमीन बच्चों के नाम पर आई है तो उस कंडीशन में भी यहाँ पर आपको पिता का आधार नंबर एंटर करना होगा। सारी डिटेल को आपको फिलअप करने के बाद आपको एड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जमीन आपके नाम पर कब आई है वो एक्चुअल डेट आपको यहाँ पर इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर लेना है। सारी इंफॉर्मेशन को फिलअप कर देने के बाद आपको यहाँ पर एड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो जमीन की डिटेल है वो इस तरह से एड हो जाएगी, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको और भी कोई आपकी जमीन है तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज ये मैंडेटरी नहीं है। जो भी जमीन आपने यहाँ पर ऐड की है, जो भी खसरा नंबर आपने यहाँ पर ऐड किया है, उसका जो भी डॉक्यूमेंट है आपके पास में, जैसे कि खसरा है या पावती है, उसको आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। अपलोड करने के लिए आपको सिंपली चूज फाइल वाले बटन पर क्लिक करके जहां कहीं भी आपने पावती को रखा है या जहां कहीं भी आपने खसरे को रखा है उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके अपलोड कर देना है। इंफॉर्मेशन को फिलअप कर देने के बाद आपको फॉर्म को यहाँ से कर देना है सेव। जैसे ही आप फॉर्म को सेव करेंगे आपको जो है एक रेफरेंस आईडी यहाँ पर मिल जाएगा। आपको जो है उस रेफरेंस आईडी को नोट करके अपने पास में रख लेना है। अब दोस्तों जैसे ही आपका registration का प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है तो फिर आपको जो है 10 से 15 दिन के बाद नो your status इस वाले ऑप्शन पे जाकर क्लिक करना है। अभी जो आपको registration या रेफरेंस नंबर मिला था आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। इस वाले कैप्चा को आपको यहाँ पर फिल करना है एंड गेट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अगर आपका registration नंबर खो जाता है, आपको नहीं पता है कि आपने registration कब किया था, तो उस कंडीशन में आप जो है अपने मोबाइल नंबर या आधार नंबर के माध्यम से भी अपना registration नंबर का पता कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है नो your registration number का। अभी हमारे पास में registration नंबर है तो हम यहाँ पर डायरेक्टली registration नंबर डालकर गेट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही आप गेट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपने registration के टाइम मोबाइल नंबर प्रोवाइड किया था उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है, चार अंक का ओटीपी आपको भेजा जाएगा। उसके बाद आपको जो है गेट डाटा वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपके सामने जो भी आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन थी वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन आ जाती है। आपका registration नंबर क्या है, आपका नाम क्या है, आपकी जमीन का एड्रेस क्या है, आपका मोबाइल नंबर क्या है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सारी डिटेल दिखाई देती है। उसी के जस्ट नीचे आपको एलिजिबिलिटी स्टेटस का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है।
जहाँ पर कि आपको एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर एलिजिबिलिटी स्टेटस वाले ऑप्शन पे आकर चेक करेंगे तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपका जो लैंड सीडिंग है, अगर आप जो है आपकी जमीन का डॉक्यूमेंट या जो भी आपका लैंड आईडी है वहां पर अगर आप इंटर कर देते हैं तो आपका लैंड सीडिंग आपको यहाँ पर इस तरह से यस शो किया जाएगा, ठीक है ना। ये बहुत मेन प्रॉब्लम होता है, इसको आपको समझ लेना है। अब यहाँ पर आपको जो है केवाईसी स्टेटस का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, तो यहाँ पर आपने जो है नया registration किया है तो आपका जो केवाईसी स्टेटस है आपको यहाँ पर नो बताया जाएगा। अब आपको जो है केवाईसी को करवाना होगा। केवाईसी करवाने के लिए आप जो है कोई भी अपना नजदीकी सीएससी सेंटर फाइंड कर सकते हैं, वहां से आप जो है अपना केवाईसी बायोमेट्रिक के माध्यम से इजीली करवा सकते हैं। जब आपका केवाईसी भी डन हो जाएगा तो यहां पर आपको जो है केवाईसी भी यस शो कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहां पर जो पेमेंट आपको मिलती है तो उसके लिए गवर्नमेंट आपसे जो है बैंक अकाउंट डिटेल नहीं मांगती है, यहां पर केवल आपसे जो है आधार नंबर मांगा गया है। तो आपका जो भी आधार कार्ड है वो बैंक अकाउंट के साथ में लिंक होना चाहिए, तो आपको यहाँ पर जो है गवर्नमेंट की तरफ से पेमेंट डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में दे दी जाएगी। अब मान लीजिए कि अगर आपका जो है यहाँ पर आधार बैंक सीडिंग स्टेटस आपको नो शो किया जा रहा है तो उस कंडीशन में आप जो है ऑनलाइन तरीके से या बैंक जाकर अपने आधार कार्ड में बैंक अकाउंट को सीड कर सकते हैं, अपना जो आधार कार्ड है उसको एनपीसीआई के साथ में लिंक कर सकते हैं। तो पंद्रह दिन के बाद यहां पर आपका जो स्टेटस है आपको यस शो कर दिया जाएगा। जैसे कि आप यहां पर देख भी सकते हैं, आपको बताया गया है कि अगर आप जो है आधार अपने बैंक अकाउंट के साथ में लिंक करवाते हैं तो आपको जो है कम से कम पंद्रह दिन का वेट करना है। पंद्रह दिन के बाद जो है ये सारी फैसिलिटी इस वाले पोर्टल पर आपको जो है शो कर दी जाएगी। तो अगर आप जो है आज यहाँ पर आधार डीबीटी के लिए एप्लीकेशन देकर आए हैं तो पंद्रह दिन तक आपको जो है वेट कर लेना है। जब आपकी यहाँ पर जो है तीनों चीजें इस तरह से वेरीफाइड रहेगी तो यहाँ पर आपका एफटीओ है वो प्रोसीड कर दिया जाएगा। अभी जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो एफटीओ है प्रोसीड है और हमको जो है pm kisan sammannidhi yojana की सात किस्त अभी तक जो है सक्सेसफुली हमारे खाते में आ चुकी है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमने जो है हमारा केवाईसी कंप्लीट कब किया था, तो यहाँ पर हमने जो है दो हज़ार तेईस में ही अपना केवाईसी कंप्लीट किया था, वो डेट भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है नए तरीके से ऑनलाइन घर बैठे pm kisan sammannidhi yojana के अंतर्गत अपना एप्लीकेशन कर सकते हैं। Completely step by step process मैंने आप लोगों को जो इस वीडियो के माध्यम से बताया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कीजिएगा, चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। साथ ही साथ अगर आपको जो है pm kisan sammannidhi yojana में पैसा लेने में किसी भी तरह की कोई दिक्कत आ रही है तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, तो मेरे पास अगर उसका कोई सॉल्यूशन रहा तो मैं आप लोगों को जरूर से आंसर करूंगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।